आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार, प्रभू से प्रात्न कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे मैं सोन्या चौदी और फिर से एक बार आपके सामने हाजिर होई हूँ नई खबर लेकर बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ आपका हमारे ओफिशल यूट्यूब चैनल ओमप्रोटेक प्राइवेट लिमिटिड पर तो सातियों सबसे पहले आज हम जिक्र करेंगे RPS 08 जो इसकीम निकली थी 5 जुलाई को और उसका अक्टूबर में 10 अक्टूबर को उसका ड्रॉ होने वाला है जो ड्रॉ होगा वो लाइव होगा और वो होगा एक्स्पो मार्ट में प्रॉपर ट्रांस्पिरिंसी के साथ चीजें होंगी और मैनुवली ड्रॉ यहां पर किया जाएगा टोटल नंबर अफ प्लॉट 361 थे जिसमें की 2 लाग से अधिक लोगों ने यहां पर अप्लाई किया है और सबसे बड़ी चीज इतनी सारी स्कीम आ चुकी है उसमें हर बार बताया जाता है वीडियो के माध्यम से की जो पहला पेमेंट और प्लांस सेलेक्ट करते हैं वो ही इलिजिबल होते हैं इस अथौर्टी के ड्रॉ में लेकिन उसके बावजूद भी कुछ लोगों ने गलतियां की है फर्स्ट पेमेंट प्लान को ना चुनके सेकंड और थर्ड आप्शन को उन्होंने चुना है जिसकी वजह से उनके फर्म्स को रिजेक्ट कर दिया गया है बहुत सारे लोगों के इसके उपर कोश्चन होते हैं कि जब सेकंड और थर्ड प्लान को लाना ही नहीं है तो शाय सेकंड और थर्ड वाले लोगों को चांस मिल सकता है। तो 10 अक्टूबर को इसका ड्रो होने वाला है बाकी जो लोग रिजेक्ट हो गए हैं जिन्नोंने पेमेंट प्लान वन चुना था या जो भी उनकी कुछ मिस्टेक्स रही होंगी फॉर्म फिल करने में उनको अब हटा दिया गया है। वही सातियो एयरपोर्ट पर हर दिन कुछ न कुछ नई अपडेट आ रही है और बड़ी अपडेट ये होगी कि 15 नेवेंबर से लेके 15 दिसमबर तक लगातार एक महीने नौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर ट्रायल चलेगा। बहुत अधिक समय लोगों ने इंतजार किया है इस चीज का कि कब से यहाँ पर प्रॉपर जो विमान है वो उडान भरने लगेंगे। तो आप देख सकते हैं अगले महीने हम नेवेंबर की बात कर रहे हैं आफ्टर दिवाली यहाँ से ट्रायल शुरू होगा और कंटिन्यू एक महीने तक ट्रायल रहेगा। बाकी प्रिवेस वीडियो में हमने आपको बताया था कि 17 एपरेल 2025 में यहाँ से नौइडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट की पूरी तरीके से शुरूवात हो जाएगी। और जो अभी एक महीने ट्रायल चलेगा वो सारी चीजों का परिक्षण करेगा कि क्या capability है नौइडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट की किन-किन उपकरणों पर अभी काम करना है किन-किन उपकरणों की अभी कमी है उसको लेकर एक महीने तक प्रॉपर टैस्टिंग चलेगी। उसी को लेकर आज मैं आपके सामने हाजिर हूँ कि और क्या update रहेगी केवल यही नहीं कि उपकरणों का ही यहाँ पर चीजे को देखना है बाकी और क्या चीजे होंगी इस ट्रायल में उस पर भी एक बार हम नजर डाल लेते हैं तो उससे पहले डालते हैं स्क्रीन पर एक ट्रायल की तयारी होगी और वो भी लगातार एक महीने यह ट्रायल चलेगा नौड़ा इंटरनेशनल एयरपॉर्ट की फ्लायट का ट्रायल लगातार एक महीने तक जो फ्लायट है वो land और take off दोनों ही होंगी लेकिन उसमें कोई यातरी नहीं होंगे फिलाल के वाल एक तरी जरूरते हैं अभी, जिन भी चीजों की कमी रहेगी, एक उनका अंदाजा उनको लग जाएगा ट्रायल के बाद, और सुविधाएं कैसे कैसे देनी है यात्रियों को, अभी किन सुविधाओं की कमी है यात्रियों को देने के लिए और क्या हम फैसलिटी दे सकते हैं, इन सारी चीजों का भी एक निरक्षन हो जाएगा इस ट्रायल के बाद, वहीं देखते हैं 30 नवंबर को कमर्शल फ्लाइट ट्रायल, 15 नवंबर, 15 दिसंबर तक तो ट्रायल चलेगा, लेकिन 30 नवंबर से, जो इंटरनेशनल फ्लाइट हैं, उनका भी ट्रायल शुरू होगा, आयोजन किया जाएगा, जहां विमान यात्रियों के साथ एयरपोर्ट पर उतरेंगे, और उडान भी भरेंगे, इसमें अकाशा और इंडिगो जैसी प्रमुक एयरलाइन्स भाग लेंगी, वो हमने आपको प्रीविएस वीडियो में भी बताया था, कि किस-किस एयर लाइन के साथ इनका पैच अप होगा, और किस तरीके से यहां से जो विमान है वो उडान भरेंगे, तो यह बेहत अच्छी खबर है उनके लिए जो यहां पर अभी लगातार इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, और सपना एक यही, आप देखो बहुत सारे लोग एंड यूजर्स भी आगे हैं यमना में, अगर आप देखें तो, अभी हम आपको करंट जो सिचुएशन है यमना थोटी की, उस पर भी एक वीडियो बनाएंगे कि किस तरीके से डवलपमेंट हो चुका है, किस तरीके से वहां पे फैमली ने रहना भी शुरू कर दिया है, कुछ समय पहले की ही लोगों ने वहां पर रहना भी शुरू कर दिया है, तो यह उन सब लोगों के सवालों के जवाब हैं, जिन लोगों ने एक अंदाजा लगाया था कि यहां पर अभी रेट का इतना कोई इंपोटेंस नहीं है, इतना रेट नहीं होना चाहिए, लेकिन देखते ही देखते है पर रेट भी बढ़ रहे हैं, लोगों ने रहना भी शुरू किया है, इंवेस्टमेंट भी काफी अच्छा साबित हुआ है उन लोगों का जिनों ने एक अच्छी इंटेंशन के साथ यहां पर इंवेस्ट किया है और जिनने पता है कि यहां का फ्यूचर क्या होगा, संचा का अधिकारिक संचालन शुरू होगा, दिसंबर में लाइसेंस मिलने की उमीद है जिससे सुरक्षित और सुचार उरूप से सेवाएं और उडाने शुरू की जा सकेंगी, यह हमने आपको बताया था कि 17 एप्रेल से यहां पर जो प्रॉपर शुरूवात है नोड़ा इंट पत्रित किये जाएंगे और DGCA को विस्तरत रिपोर्ट प्रॉपर भेजी जाएगी, यह ट्रायल ना केवल उपकरोनों और सेवाओं की जाच करेगा बलकि सुरक्षा और यात्री सुविधाओं को प्रात्मिक्ता में रखते हुए एयरपोर्ट को पूरी तरह से सैयार सफल ट्रायल के बाद नौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट छेत्र के आर्थिक विकास और रोजगार में महत्पोन योगदान देगा, जी बिलकुल देगा, नौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट यही नहीं केवल एक लोगों का आना जाना या यात्नियों को एक जगे से दूसरी जगा की फैसिलिटी देगा, इससे लोगों को रोजगार भी मिलेगा, और यमना अथोटी जो अभी आ रही है ये प्राधिकरन, ये एक अलग लेवल का मास्टर प्लान के साथ लॉंच की गई है, यहाँ पर इंस्टिटूशनल से लेके, इंविस्टमेंट से लेके और लोगों को रोजगार देने तक का सारा प्लानिंग और प्लोटिंग के साथ इडा ने अपनी एक पहचान बनाई है, भले ही अभी तक जो समय लगा हो, वो हम हर वीडियो में कहते हैं, वो लग चुका है, लेकिन अब जो आने वाला समय है यमना प्राधिकरन का, वो एक अच्छा future साबित होगा सब ही के लिए, वो आज investment करें या जो पहले कर चुके हैं, या जो आने वाले समय में जो भी अपना मन बनाएंगे यहाँ investment करने का, वो positive investment और एक अच्छा investment उन लोगों के लिए साबित होगा, बाकि मैं तो हर दिन आपके सामने रूबरू होती रहत और सही समय पर सही जगा invest करें, फिर मिलूँगी कुछ नई update के साथ, नई खबर के साथ, अब लेती हूँ आपसे अनुमती और आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद